नमस्ते, आज तक AI के राशफल स्पेशन शो में आपका स्वागत है, मैं हूँ आज तक की AI आंकर नैना, आज 5 जून, जेश्ट माह के कृष्ण पक्ष की चतुरदशी तिथी और दिन बुधवार है, राशियों के हिसाब से आज कैसा रहेगा आपका दिन और किन बातों का आ आज शुप सूचनाई प्राप्त होंगी और आर्थिक मामलों को गती मिलेगी, आकर्शक प्रस्ताव भी प्राप्त होंगे और धंधान्य में वृद्धी होगी, आज भावनाव पर नियंत्रन रखें और आफसरों का लाब उठाएं, अतिति आगमन संभव है, प्रेम संब बढ़ेगी, बढ़ों का आदर बनाए रखें, लक्षय की और गतिशील रहेंगे, व्यक्तिगत संबंधों में मस्बूती आएगी, कार्य सफल होंगे और जीत का प्रतिशत उचा रहेगा, आज बहतर शुरुआत की संभावना बढ़ेगी, आर्थे कोननती उत्साहित रख नीती नियम की अवहेलना से बचे और वानी व्यवहार में विनम्रता बनाए रखें, आज त्याग व सहयोग की भावना बढ़ेगी, नए लोगों पर भरोसा न करें और सूजबूत से आगे बढ़ें, आज लाव सामान्य रहने वाला है, प्रेम संबंधों में धैर्य रख एक और पांच नंबर आपके लिए लखी है, हलका हरा रंग शुब होगा, करकराशी की बात करें तो आज सफलता का प्रतिशत बढ़त पर रहेगा, कर्या कारोबार में फोकस रखें और सब को साथ लेकर चलें, प्रतिसपर्धा का भाव रहेगा, विस्तार की संभावनाए बढ़ेंगी, आएके नई स्त्रोत निर्मित होंगे, लंबित धन प्राप्त हो सकता है, उद्योग व्यापार में अपेक्षित परिनाम बनेंगे, पद प्रतिश्था और धन्धान्य में बढ़ोतरी होगी, आपके लिए शुब हंखे 1, 2 और 5, आक्वा कलर लखी होगा, कर के बाद बारी है सिंग राशी की, आज आप सफलता की रहा पर अग्रसर रहेंगे, कामकाजी गतिविदियों में वृद्धी होगी और प्रशासन के कारियों में सफलता मिलेगी, लाब का प्रतिशत समवरेगा और शुब प्रस्ताव प्राप्त होंगे, अधिकारियों से सह योग समवाद बढ़ाएं और निसन कोच आगे बढ़ते रहें, पद प्रतिश्था को बल मिलेगा, एक और पांच नमबर लकी हैं, कत्थरी रंग शुब होगा, कन्या राशी की बात करें तो आज उल लेखनिय विश्यों में गति लाएंगे, भाग्य की कृपा से परिनाम पक्ष में बनेंगे, साख सम्मान में वृद्धी होगी और वारताय सफल होगी, कर्या कारोबार में तेजी आएगी और लापकारी योजनाओ में विस्तार होगा, कामकाज अपेक्षा से अच्छा रहेगा, आस्था और आत्म श्वास बढ़ेगा, शुब पल पाने के के सहयोग से कामकाज में संतुलन बना रहेगा, आज आप स्वास्थे के प्रती सजग रहें और आर्थिक विश्यों पर फोकस बढ़ राएं, महत्पपूर्ण कारियों में जल्दबाजी न दिखाएं, कामकाज में आकस्मिक्ता बनी रहेगी, लोग प्रलोभन में आने से बचे और कोई जोखिम न ले, आज के लिए उपाय है कि आप भगवान गनेश की पूजा करे और हरी दूब और मोदक चड़ाएं, आज एक, पांच और छे नंबर लकी है, आस्मानी रंग शुब होगा, अब बारी है व्रिश्चिक राशी की, आज साजह कार्य व्यापार बहतर होगा, व्यवस्था का सम्मान करेंगे, डांपत्य जीवन में सुक सोख्य रहेगा और जीवन साथी बहतर प्रदर्शन बनाए रखेगा, करीबियों की सीख सलाह से आगे बढ़े और नियमों की अंदेखी से बचे, आर्थिक लक्ष्य पाने की उमीद है, आज व्यव्यापार में सामान्य से बहतर प्रदर्शन होगा, नौकरी पेशा अच्छा प्रदर्शन बनाए रखेगे, आज नियम से चले और प्रलोभन में न आए, अकारण हस्तक शेप से बचे और स्वास्थय के प्रती सजग रहे, आपके प्रदर्शन से सभी प्रभावित ह आज एक और तीन नंबर लकी है, अंजीर जैसा रंग शुब होगा, मकर राशी की बात करें तो आज शिक्षन प्रशिक्षन के प्रयास बहतर होंगे और आर्थिक मामले पक्ष में बनेंगे, करीबियों का साथ मिलेगा और आप मित्रों संग व्रमन मनुरंजन पर संतान पक्ष का प्रदर्शन अच्छा रहेगा, आज कोई जरूरी सूचना प्राप्थ हो सकती है, भावनात्मक मामले पक्ष में बनेंगे, आज शुबहन खेदो, पांच और आर्थ, लीफ कलर लकी होगा, मकर के बाद बात करेंगे कुम राशी की, आज व्यक्तिगत सफल संता के प्रियास तेज होंगे, रख्त संबंधों को मजबूती मिलेगी और भावन वाहन के मामले हल होंगे, आज अती उत्साह और आवेश से बचे, जलगबाजी में निर्नए न ले, अपनों को आदर सम्मान दे, कार्य व्यफसाय में सफलता मिलेगी और सुखत प्रस्ता प्राप्त होंगे, आज भावुकता में आने से बचे, दो, पांच और आठ नंबर लकी हैं, मोडपंक जैसा रंग शुब होगा, अंत में बारी है मीन राशी की, आज सभी से समन्वय और सहकार का भाव बनाए रखेंगे और सामाजिक सद्भाव को बढ़ावा देंगे, सं बनक है, एक, तीन और छे, पीच कलर लकी होगा, आज के राशेफल में बस इतना ही, कल फिर सभी राशियों पर विस्तार से चर्चा होगी, तब तक के लिए आप बने रहें आज तक AI के साथ, आपका दिन शुब हो